हलो अभरिबडी दिस दिग्राश सिंग राशपूथ वेलकम तो मैगनेट ब्लाइन्स इस वीडियो में हमारा अगला फीजिकल फीचर ऑफ इंडिया पढ़ेंगे वहेगे को स्थल प्लेंज क्या समझ में आया थी कोस्टाल प्लेंज देखो हमिदे क्या देखा हमिदेखा मिम पास 30 रिखा है इंदी में जिसे कहा जाएगा ठीक है जो किस से टच होती है जो टच होती है सी से या फिर कहा सकते हैं जो समुद्र से connected है अब इसके advantages हैं बहुत सारे advantages हैं अब इसका भी classification होगा तो फिर जैसे हमने हिमालियाज में देखा हिमालियाज हैं उनके classification अधन प्लेंस हैं उनके classification हर चीज में हमने डिविजन सब डिविजन classification देखा तो फिर इसे कैसे छोड़ देंगे अब आई हम यह दिखते हैं तो इंडियन coastal प्लेंस जो है coastal प्लेंस होते क्या है पहले यह समझो सबसे पहली चीज़ दो यहां पर क्या है western घाट फिर बेच में deccan plateau उप देकन प्लेट की इस में कई के इस इस तरन गाट है अब देखो एसा नहीं कि western घाट के बाद में सीधह एकदम से घाट है और घाट के बाद में यहां समुधर आगया बिल्कुल तो यहां पर क्या है घाट के नीक खदम होने के बाद में यह जो встреч है इसे ये जो сторल स्ट्रेश है इनने क्या आए इन्हें कोस्टल प्लेंज का या किविडेगा ऐन अबमेन होने के साथ साथ में कैसी यहां पर आपके इंडियन में रेंड चोई मेंके बाद में चॊँराइब ही में बार्डर उन्सेट सोहुआ हमारे स्पाइब मंगें और स्वेश्ट शीजब्लें डाइव सेखें AMY सारी चीजें पढ़ेंगे हैं, stretch of narrow coastal strips at the margin of peninsular plateau, तो यह जो peninsular plateau है, उसके margins पर है, ठीक है, यह plateau है, प्लेटो के बाद में mountain भी आएगे, mountain नहीं लिखने, लोगों ने, mountain आएगे, mountain के बाद में, जो strips है, वो coastal plane के रहला आएगी, उसके हाद इस strips run along the arabian sea on the west and bay of bengal on the east, तो अब देखो क्या है कि वेस्ट पे जो कोस्टल प्लेन है हमारा तो वेस्ट का कोस्टल प्लेन किसके साथ दोड़ रहा है किसके साथ दोड़ रहा मतलब किस से connected है तो यह Arabian Sea से connected है और East पे जो Coastal Plane है हमारा ठीक है? East पे जो Coastal Plane है तो East का Coastal Plane किसके साथ है? Bay of Bengal ये Bay of Bengal के साथ connected है आगा समझ में West और East और Bay of Bengal के साथ में और Arabian Sea के साथ में connected है Clear? अब अगली चीज क्या है? अब अगली चीज यह है कि हम इने समझते हैं इसमें क्लासिफिकिशन क्या क्या है? Important चीज डिफरेंशियेट करने को आजाएंगे कोशन उसी फॉर्मेट में मैंने आपको दे दिये उसके बाद में क्या है? उसके बाद में specifically पूछ सकते हैं कि Western Coast को कैसे डिवाइड क्या है? उसके बारे मता हो इस्टन कोस्ट जो है उससे डिवाइड किया है तो उसके बारे मता हो तो वेस्ट कोस्ट, इस्ट कोस्ट, डिफरेंसियेशन दोनों एक साथ जैसे पूछना है पूछलो हम सारी चीज़ें पढ़ लेंगे तो देखो क्या है? Western Coast It is narrow plain sandwiched between Eastern ghat and Arabian sea तो डाइग्राम से समझते है Eastern ghat यह हो गए? नहीं कुछ गड़बर हो गई ज़रा देखते हैं क्या लिखा था content हमने? It is a narrow plain sandwiched between the western ghat Western ghat and Arabian sea Western ghat और Arabian sea के बीच में सेंडविज है तो यह western ghat हो गए हमारे जो continues है तो इन दोनों के बीच में सेंडविच के तरह कौन है? इन दोनों के बीच में सेंडविच के तरह है Western Coastal Plains तो Western Coastal Plains यह हो गए अब उसी का दूसरा point अगर देखें Eastern Coastal Plains जो है तो वो किसके बीच में आएगा? Eastern ghat तो इस साइड बेच में देखा यह वाइड और नेरो वाली चीज यह भी तो इंपॉर्टेंट है यह भी समझना यह शब्द में भी अपने आप एक पूरा अंसर छुपा हुआ है क्या? कि इस नेरो प्लीन इस नेरो नेरो है और यहां पर घौषतंगाट है तो Eastern Ghats क्या है? Coast से थोगा अंदर की तरफ है Coast से अंदर की तरफ है discontinues है, बीच-बीच में gap है reverse delta बनाती है तो इस संस में यहाँ पे plane area जादा है as compared to the western coastal plane western coastal plane पे area कम है eastern coastal plane पे area जादा है आया समझ में यह कारण है उसका यह होगा along the bay of Bengal फिर अगला point क्या है? अब division समझते हैं division क्या है? it consists of three section western coast जो है तो western coast पे तीन section है कौनकन कोस्ट, कन्नट प्लेन और मलाबार कोस्ट अब इन्हें plot करते हैं कौनकन कहा से मुंबई से गोवा तक का जो यह यह आए ठीक है? यह देखो यहाँ पे मुंबई, ठीक है? मुंबई से गोवा मुंबई से गोवा तक का यह इतना जो coastal plain है ठीक? मतलब यह black वाले ही है आप black वाले पे ले रहते हैं चलो इतना जो coastal plain है इस coastal plain को क्या कहा जाता है? इस coastal plain को कहा जाता है कौनकन coast सबते हैं तो इक फोला अफन से कंध कोस्टल प्लेन को उसके नीचे अगर देखते हम तो उसके नीचे जो प्लेन एरिया है पूरा उसके नीचे जो प्लेन एरिया है वो है मलाबार कोस्ट ठीक है यह मलाबार कोस्ट हो गया तो यह मलाबार कोस्ट हमने लगा लिया तो यह डिविजन हो गया वेस्टन कोस्टल प्लेन का हमने यह डिविजन देख लिया इस्टन कोस्टल प् और कौुरो मंडल कोस्ट यह दो चीजे है अब निदम सिरकर कहां से खाते हैं कि वह बता देते आपको तो तो नड़ से लगा के अधा अधर अंधर प्रदेश ञला जो एरिया है यह वाला एरिया किसमें आ जाएगा या जाएगा कोरोमंडल कोस्ट तो यह कोरोमंडल कोस्ट वाला पार्ट आ गया चैनले ही सुपर किंग्स की जो टीम थी तो पहले आपने देखा हो गया कोरोमंडल किंग लिखा रहा था तो他 तमील नाडू की सिमेंट फेक्टरी थीust तो उसने क्या करा, अपनी कमपनी का नाम, उसके Coastal then एपे रख लिया, तो Koromandel Coast, यह हो गया, और Koromandel Coast के उपर, ठीक है, ओरिषा तक, तो यह Koromandel Coast के उपर ओरिषा तक यह जो प्लें है, यह नदन सिर्कर है, ठीक है, नदन सिर्कर है, तो इस तरह से यह पांच प्लेन से है टोटल Coastal Plain में पांच प्लेन है वेस्टन में तीन है और Eastern में दो है ऐसे division हमने कर लिए है ठीक है एक बार से चालू करते हैं अगर हम तो सबसे पर कॉंकन कोस्ट कन्नट कोस्ट ठीक है मतलब कन्नट प्लेन फिर मलाबार कोस्ट कोरोमंडल कोस्ट और नदन सिरकर यह डिविजन आपको ध्यान रखना है यह पांच शब्द लिख दे तो आपको पूरे-पूरे नंबर मिल जाएंगे ठीक है मतलब आप पढ़ोगे याद करोगे तभी पांथ इसको समझेंगे हम ठीक है इन रिवर्स सचस महानदी दि गोदावरी कृष्णा धिकावेरी फॉर्म सब्सहां इसन कोस्ट यह समझो देखो इस्व मुलीट किससे करेंगे पता है इसे हम रिलेट करते हैं जो हमने पढ़ था न कि हाफ पर कोस्ट जो होते तो क्या हो होते हैं और East में जो goats होते हैं वह वाइड होते हैं उससे ही relate करना स्वस्भा सपहेझा जाएगा क्या होता है कि Eastern Side पर जो Coast है हमारा ठीक है Eastern Side पर जो Coast है और Western Side पर जो Coast है तो Eastern Side में River बोहते सारी ड्रेन करते हे जैसे रिवर कौन कौन सी है महान अदी है गुदावरी खोर्फिन कारई ये सारे शॉन ज है बैने चार्टर जीघ है मैं लेकिन आपको सीख लेटर भी सही तर यह ताई रिवर्स कहां ड्रेन करती है तो यह जो समुध्र है रिवर्स ड्रीन कर रही है तो जो रिवर्स आती है तो क्या बनाती है डेल्टा बनाती है बताया था डेल्टा स्टार्टिंग में डेल्टा मतलब क्या है कि जब रिवर क्या करने वाली है जब रिवर मिलने वाली है किसमें जब रिवर मिलने वाली है समुद्र में यहां पर सम स्ट्रीम तो इस तरह से डेल्टा बनाती है रिवर क्या बनाएगी इस ट्रल्टा कोस्ट पे तो यह डेल्टा हो गया देल्टा में लेकिन कहानी अलग हो जाती है western coast पे reverse and western coast form estuary estuary's क्या चीज़े यह समझना यहाँ पना उता है कि coast जो रहता है तो wide नहीं रहता है narrow रहता है तो उस current से कह रहता है narrow है तो उप ज्ञादा जमीन नहीं है यहाँ ठीक है जमीन की कमी है narrow coast होने के कारण एरिया नहीं रहता जादा जैसे हमने देखा यहां पर वाइड कोस्ट है तो एरिया यह तो अराम से डिल्टा बन गया और अगला वो इस तरह से finger-like projection नहीं बनाती है, वो सीधे drain हो जाती है, इसके दो-तीन कारण है, कारण क्या है कि अगर आपको mountains के बीच में से drain करना है, plane नहीं है तो आप कैसे फैलोगे, आया समझ में, तो उस कारण से नदी क्या घाती है, सीधी, एक ही जैसे यह है, तो एक ही stream में जाके समुदर में मिल जाती सीधे, तो यह estuaries होते हैं, जब deltas नहीं बनते हैं, तो estuaries बनते हैं, as simple as that, जाद उसमें confused होना लिए बात ही है, तो estuaries बनाती है, कौन से coast पे, तो western coast जो है हमारा, western coast पे estuaries बनती है, clear है, इसी के साथ हमारा coastal plains वाला जो physical feature है, coastal plain वाला physical feature भी complete होता है, अब last physical feature जो बता है, वो कौन सा है, वो है, island group वाला, ठीक है, जिसे हम next video lecture में क्या करने वाले हैं, discuss करने वाले हैं, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics, एक arranged format में available हैं, जिने आप आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हों, download कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com, मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much